तो बचो आपके पास question number 5 is straight line j means package question में लिखा है the ratio in which the line segment joining the points 2, minus 3 and 5, 6 is divided by तो बचो आपको point निकालना है और ये जो point है वो कहां पिलाई करता है x axis पे ये पहला case है और उसके बाद y axis पे ये दूसरा case है तो बचो सबसे पहले अगर हम x axis पे वो point लेते हैं उसका नाम है m अगर वो x axis पे तो उसका y coordinate क्या होगा जीरो हो तो सबसे पहले बचो हम उस m point को निकालेंगे और निकालने के बाद उसका y coordinate 0 कर देंगे तो हमारे पास जिस ratio में वो point divide कर रहा है line joining वो वो ratio हमारे पास निकल के आ जाएगा that is 1 is to 2 उसी तरीके से इसी same line joining को एक all line divide कर रही है case to 1 में वो है y axis अब अगर y axis है तो उसका x coordinate क्या होगा 0 होगा ठीक है that means बच्चों अब आपके पास फिर से section formula आपको लगाना पड़ेगा और section formula लगाते ही आपके पास answer आ जाएगा और उस answer का क्या करेंगे x coordinate 0 कर देंगे क्या पॉइंट कहाँ लागे एक लाई करता है यह point lie करता है y axis 2 जैसे हम 0 करेंगे तो हमारे पास k की value minus में आएगी minus का मतलब क्या होता है बच्चों कि यह divide तो कर ला है लेकिन externally divide कर ला है ठीक है समझ गे तो बच्चों इसका सही answer क्या होगा एपार्ट 1 is to 2 internally divided by x axis 2 is to 5 externally divided by y axis ठेंक यू बच्चों आपके पास पूरा answer आपकी screen पे visible भी है आप उसको note कर सकते है ठेंक यू बच्चों